हम माँ दुर्गा के दूसरे रूप की गाथा गाते हैं, हम गाथा गाते हैं। माँ ब्रह्मचारिणी की भक्तों तुम्हें कथा सुनाते हैं, हम गाथा गाते हैं। हम माँ दुर्गे के दूसरे रूप की गाथा गाते हैं, हम गाथा गाते हैं। माँ ब्रह्मचारिणी की भक्तों तुम्हें कथा सुनाते हैं, हम गाथा गाते हैं।
माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार। माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार।
ब्रह्मचारिणी माँ की उपासना जो प्राणी करता है, उसको संयम त्याग तप सदाचार मिलता है। सभी कार्यों में प्राणी को विजय ही मिलती है। माँ की दया से जीवन की हर उलझन मिटती है। सच्चे मन से जो माता का करता है गुणगान, मैया उसकी हर मुश्किल को करती है आसान। जिस पर माँ का हाथ है उसके जीवन में आनंद, खुशियाँ आती हैं जीवन में दुखों का होता अंत। कौन है माता ब्रह्मचारिणी हम बतलाते हैं, माँ ब्रह्मचारिणी की भक्तों तुम्हें कथा सुनाते हैं, हम गाथा गाते हैं।
माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार। माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार।
ब्रह्म का अर्थ तपस्या है, माँ तपस्या करने वाली। चारण का मतलब है तप का चारण करने वाली। शिव को वर के रूप में पाने को घोर तपस्या की थी, इसीलिए तो इनका नाम पड़ा था ब्रह्मचारिणी। एक हाथ त्रिशूल है इनके, दूजे हाथ में माला। ब्रह्मचारिणी माता का है दिव्य रूप निराला। कौन है इनके मात पिता और किसकी है ये पुत्री, आओ बतलाते हैं किसके घर में माता जन्मी। ब्रह्मचारिणी माता की हम महिमा गाते हैं, माँ ब्रह्मचारिणी की भक्तों तुम्हें कथा सुनाते हैं, हम गाथा गाते हैं।
माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार। माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार।
पूर्व जन्म में हिमालय के घर जन्म लिया माँ ने। बाल्यकाल से शिव को पाने की इच्छा थी मन में। शिव को पति के रूप में पाने की माँ की इच्छा थी। इस कारण माँ घोर तपस्या करने वन में निकली। कई वर्षों तक वन में ही जीवन माता ने बिताया। कंद मूल फल फूल ही केवल माता ने था खाया। कठिन तपस्या के कारण तन इनका हुआ कमजोर। प्रण पर अडिग रही वर्षा आंधी आई घनघोर। प्रभु के सच्चे भक्त कभी भी नहीं घबराते हैं। माँ ब्रह्मचारिणी की भक्तों तुम्हें कथा सुनाते हैं, हम गाथा गाते हैं।
माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार। माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार।
धीरे धीरे इन्होंने सब कुछ खाना छोड़ दिया था। माँ ने सूखे बिल्व पत्र भी खाना छोड़ दिया था। इस कारण ही अपर्णा मैया जी का नाम पड़ा था। शिव को पाने का माता ने निर्णय प्रबल किया था। कई वर्षों तक निर्जल और निराहार तपस्या की थी। माँ की तपस्या से तीनों लोकों में हलचल हो गई थी। देव ऋषि गण माँ की तपस्या के आगे मन ही मन में सोचे ना जाने क्या होगा आगे। चट्टानों को तूफान कभी भी हिला ना पाते हैं। माँ ब्रह्मचारिणी की भक्तों तुम्हें कथा सुनाते हैं, हम गाथा गाते हैं।
माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार। माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार।
अंत में ब्रह्मा जी ने नभ से आकाशवाणी की, ऐसी घोर तपस्या देवी की किसी ने भी नहीं की। चारों तरफ प्रशंसा तुम्हारी हो रही है देवी, मन में इच्छा जो है तुम्हारे पूर्ण वो होगी। पति के रूप शिव जी अब तुम पाओगी जल्दी, अब तुम अपने घर जाओ पूर्ण ये तपस्या हुई। ब्रह्मचारिणी माँ शिव को पति रूप में पाती हैं, चंद्रमौली शिव जी की वो पत्नी बन जाती हैं। ब्रह्मचारिणी माँ और शिव को शीश झुकाते हैं। माँ ब्रह्मचारिणी की भक्तों तुम्हें कथा सुनाते हैं, हम गाथा गाते हैं।
माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार। माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार।
ब्रह्मचारिणी माँ की कथा हमें ये समझाती है, कितनी भी मुश्किल घड़ियां हो सब कट जाती हैं। ब्रह्मचारिणी माँ के सेवक कभी नहीं घबराते, माँ की शरण में माँ से हर पल खुशियाँ वो पाते। सच्ची लगन से जो मैया का करता है गुणगान, उसकी हर मुश्किल का मैया करती है समाधान। धीरज संयम और हौसला उसको मिलता है, सच्चे मन से जो मैया की शरण में रहता है। माँ के सारे सेवक गुणगान करते हैं, माँ ब्रह्मचारिणी की भक्तों तुम्हें कथा सुनाते हैं, हम गाथा गाते हैं।
माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार। माँ तेरी जय जयकार, हम पर करना उपकार।